जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे वीवो प्रो कबड्डी का जो आज पहला मुकाबला खेला जाएगा Bengaluru Bulls versus Patna Pirates के बीच में, इसको लेके हम डिटेल्स में देखने वाले हैं। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। आप इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को वहां पे ज्वाइन कर लेना है। ध्यान रखिएगा, ये जो मैं वीडियो दे रहा हूँ वो मैं आपको इस मैच से पहले दे रहा हूँ। इसका मतलब कि ये मैच जो अभी खेला जाएगा you Mumba versus Bengaluru Bulls में, उसको हम लोग बारीकी से देखेंगे। उसके अनुसार आपको मेरे फाइनल टीम में जरूर बदलाव देखने को मिल सकते हैं। अब मान लो कि यहाँ पे कौन सा प्लेयर कैसे खेलते हैं, जब मैं मैच को लाइव देखूंगा तभी मैं आपको बता पाऊंगा। तो अभी जो हम मैच को देखेंगे, अभी जो हम अपना स्टेट्स देखेंगे वो इस मैच से पहले तक का होगा। बेंगलुरु बुल्स और पटना पायरेट्स में बात करें विनिंग परसेंटेज को लेके, तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे पटना पायरेट्स के जो चांसेस हैं वो महज यहाँ पे आपको दिखेंगे 40% के आसपास। 40% मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इनका कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी हाई होगा। रीज़न, ये दबंग दिल्ली को हरा के आ रही है। बात करें बेंगलुरु बुल्स को तो इसके विनिंग चांसेस यहाँ पे आपको 60% के आसपास देखने को मिलेगा। अब आइए हम देखते हैं दोनों टीम फिलहाल पॉइंट्स टेबल में कहाँ पे विराजमान है। बेंगलुरु बुल्स को लेकर बात कर लें तो ये आपको दिखेंगे नंबर 5 पे, 5 मैच खेले हैं, 3 विन किए हैं और यहाँ पे 2 आपको देखने को मिलेगा। सबसे बड़ी बात कि इनको हार झेलनी पड़ी है। बात करें पटना पायरेट्स को लेकर नंबर 11 पे है, 6 में से 1 विन किए हैं, 4 हारे हैं और यहाँ पे इनका एक मैच टाई भी रहा है। और अगर हम यहाँ पे ध्यान देंगे दोनों टीम के लास्ट मैच को लेकर तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पटना पायरेट्स अपना लास्ट मैच दबंग दिल्ली केसी के साथ खेल के आ रहा है, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सचिन ने टोटल रेट्स किए थे 19, 10 सक्सेसफुल रेट, 2 अनसक्सेसफुल, 7 एम्प्टी रेट, टोटल पॉइंट्स 9 मिला था, 8 टच पॉइंट, 1 बोनस पॉइंट, 0 टैकल था इनका। ध्यान रखिएगा 0 टैकल 0 सुपर टैकल था। नीचे आपको दिख जाएंगे नीरज कुमार, टोटल इन्होंने टैकल अटेम्प्ट किया था 9, 4 सक्सेसफुल, 5 अनसक्सेसफुल था। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा मनीष, जो कि 4 टैकल स्टार्टिंग में किए हुए थे, लेकिन यहाँ पे ये कामयाब बिल्कुल नहीं रहे। और यहाँ पे मुझे लगता है कि फिर साजान साजिन चंद्रशेखर को अपनी टीम में ले सकती है मनीष की जगह पे। कहाँ पे दोस्तों, लेफ्ट कवर पे। अब यहाँ पे अगर हम बात करेंगे रोहित गुलिया को लेकर तो पिछले मैच में इन्होंने बेहतरीन गेम दिखाया था, इससे पहले भी इन्होंने अच्छा खेल दिखाया था, वहाँ पे 20 टोटल रेट्स किए थे, 11 सक्सेसफुल, 1 अनसक्सेसफुल, 8 एम्प्टी रेट। मुझे इनके अंदर सबसे बड़ी खासियत क्या लगता है ना, ये अपने आप को जो है ना या तो सेफ लाएंगे या फिर दोस्तों पॉइंट लेके आएंगे। ऐसा नहीं है कि ये जाएंगे तो ये सोच के आते हैं कि भाई मुझे आउट नहीं होना है। सबसे बड़ी इंटेंशन इनका ये मुझे देखने को मिलता है, जहाँ पे इनको मिला था 13 टोटल पॉइंट, 10 टच पॉइंट, 3 बोनस पॉइंट, 0 टैकल। लेकिन कभी कभार ये टैकल में भी एक्टिव दिखेंगे आपको।
नीचे दिख जाएगा मोनू, इन्होंने टोटल किए थे चार रेट्स, जहां पे एक सक्सेसफुल, एक अनसक्सेसफुल, तीन एम्प्टी रेड किए हुए थे। नीचे अगर बात करूं तो आपको देखने को मिलेगा सुनील, टोटल इन्होंने चार टैकल अटेम्प्ट किया हुआ था, एक सक्सेसफुल, तीन अनसक्सेसफुल, टोटल इनको एक पॉइंट मिला था और एक का एक इनको टैकल पॉइंट मिला हुआ था। नीचे आपको दिख जाएंगे मोहम्मद रिजा, जिन्होंने यहाँ पे टोटल सात टैकल अटेम्प्ट किया, तीन सक्सेसफुल रहा था, चार अनसक्सेसफुल, जीरो सुपर टैकल और सक्सेसफुल रेट इनका कभी रहता ही नहीं है। बात करूं सब्स्टिट्यूट में तो आपको दिख जाएंगे नवीन शर्मा, अब्दुल रंजीत नायक, उसके अलावा टी युवराज, शिवम चौधरी, सुकेश हेगड़े और अक्षय जयवंत। ध्यान रखिएगा अगर सामने से रोहित गुलिया बहुत बुरा खेलेंगे तभी सुकेश हेगड़े को बेंच से बुलाया जाएगा। यहाँ पे अगर हम बात कर ले जो सब्स्टिट्यूट प्लेयर कल एक बार आए थे मैच पे, नवीन शर्मा, उन्होंने टोटल यहाँ पे एक टैकल अटेम्प्ट किया था, लेकिन एक का एक वो अनसक्सेसफुल रह गया था। अब दोस्तों आइए हम बात करें सामने वाले टीम को लेके, बेंगलुरु बुल्स को लेके। तो बेंगलुरु बुल्स को मैं फिर से रिपीट कर देता हूं कि जो लास्ट मैच यू मुंबा के साथ हुआ है उसको मैंने यहाँ पे कंसीडर नहीं किया हुआ है। जो भी वहां पे होगा मैं आप लोग को टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। बेंगलुरु बुल्स अपना लास्ट मैच तमिल तलावाज के साथ खेल के आ रही है, जहां पे विकास कंडोला टोटल रेट्स किए हुए थे अठारह, सात टोटल पॉइंट्स लाए थे, सक्सेसफुल रेट सात था, तीन अनसक्सेसफुल, आठ एम्प्टी रेट, सात टोटल पॉइंट्स में से छह टच पॉइंट और एक यहाँ पे उनको बोनस पॉइंट मिला हुआ था। टैकल में एक भी दफा ये इन्होंने हाथ अटेम्प्ट नहीं किया था। राइट कवर पे आपको दिखेंगे मयूर कदम, लेकिन इनको बहुत जल्द सब्स्टिट्यूट भी कर लिया जाता है। टोटल इन्होंने एक टैकल अटेम्प्ट किया था, वो अनसक्सेसफुल रह गया था। फिर आपको दिखेंगे महेंद्र सिंह लेफ्ट कवर पे, इन्होंने टोटल तीन टैकल अटेम्प्ट किया और तीन का तीन यहाँ पे सक्सेसफुल इनका रहा था। उसके बाद आपको दिख जाएंगे भरत, ये भी लेफ्ट राइट रेडर हैं, जिन्होंने यहाँ पे टोटल रेड्स किए थे चौदह, नौ सक्सेसफुल, चार अनसक्सेसफुल रेड, एक एम्प्टी रेड, टोटल पॉइंट्स मिला था बारह, ग्यारह touch point, zero bonus point और एक टैकल पॉइंट्स मिला हुआ था। टैकल इन्होंने तीन दफा अटेम्प्ट किया, एक सक्सेसफुल रहे थे और दो दफा ये अनसक्सेसफुल रहे थे। नीचे आपको दिख जाएंगे नीरज नरवाल, पिछले मैच में ये भी अच्छा खेले थे, टोटल रेट्स किए थे नौ, तीन सक्सेसफुल रेट, एक अनसक्सेसफुल रेट, पांच एम्प्टी रेट, एक टैकल किए थे, एक का एक कामयाब रहा था। टोटल पॉइंट्स इनको मिला था यहाँ पे पांच, पांच में से तीन टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट और एक इनको टैकल पॉइंट मिला हुआ था। नीचे आपको दिख जाएंगे सौरभ नांदल, इस टीम के बेहतरीन प्लेयर में से एक, आप ये कह सकते हो कि सेफ और बेस्ट जोन है इनका लेफ्ट कॉर्नर। यहाँ पे इन्होंने टोटल लिए थे पांच टैकल, तीन सक्सेसफुल, दो अनसक्सेसफुल, जीरो इनका सुपर टैकल था। नीचे आइए आपको देखने को मिलेगा बेहतरीन नाम लेफ्ट कवर पे आपको, सॉरी ये आपको दिख जाएंगे, ध्यान रखिएगा ये कॉम्बिनेशन जो लिखा हुआ है गलती लिखा हुआ है, आपको सौरभ नांदल दिखेंगे राइट कॉर्नर पे और अमन टू आपको दिख जाएंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, ध्यान रखिएगा इस बात को। इसका मतलब दोस्तों ये कि ये पोजीशन पे रहेंगे अमन और ये पोजीशन पे रहेंगे सौरभ नांदल। अमन ने यहाँ पे टोटल टैकल अटेम्प्ट किए हुए थे तीन, दो सक्सेसफुल और एक अनसक्सेसफुल रहे थे। बात करें सब्स्टिट्यूट में तो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे रजनीश, सचिन नरवाल, राजेश नरवाल, नरेंद्र हुड्डा, एस कृशांत और नागेश्वर थारू, साथ में आपको दिख जाएंगे जीबी मोरे। अब रजनीश या राजनेश या फिर दोस्तों वहां पे आपको दिख जाएंगे यहाँ पे मयूर कदम, इस दोनों में से कोई एक आपको दिखेंगे राइट कवर पे खेलते हुए, क्योंकि इनका हमेशा से राइट कवर एक वीक जोन रहा है।
अब दोस्तों आइए मैच पे समझते हैं कौन सा प्लेयर आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट इस मैच में रहने वाला है। तो बेंगलुरु की तरफ से आपको दिखेंगे 70% रेड लेफ्ट से होते हुए। रीजन यहाँ पे आपको जो इनके मेन रेडर हैं विकास कंडोला, वो रेड लेफ्ट से रेडिंग करेंगे, उनका सीधा सामना होगा, आपको दिख जाएंगे राइट कॉर्नर पे सुनील के साथ। और ये जो पोजीशन है मुझे लगता नहीं है टीम जो है ये लेफ्ट कवर वाला पोजीशन अब फिर से मनीष को देगा, साजिन चंद्रशेखर को टीम बैक कर सकता है। तो इस मैच में आपके लिए साजिन एक अच्छा खासा पिक भी बन जाएगा, क्योंकि मुझे उसके ऊपर हमेशा से विश्वास रहा है, भले उनका फॉर्म अच्छा ना हो लेकिन आप बैक कर सकते हो। फिर आपको यहाँ पे दिख जाएंगे लेफ्ट कॉर्नर पे मोहम्मद रिजा। तो यहाँ पे सुनील मोहम्मद रिजा का कल बेहतरीन यूज होने वाला है। उसके बाद इनके पास जो सेकंड रेडर होंगे वो होंगे भरत, वो भी आपको most of the chance left से ही रेडिंग करते दिखेंगे, कभी कभार वो राइट से भी रेडिंग करने को चले जाते हैं। ओवरऑल इनके पास जो दो मेन रेडर हैं वो लेफ्ट से रेडिंग करेंगे, एक इनके पास राइट से रेडर है वो है नीरज नरवाल, वो भी राइट से रेडिंग करेगा, लेकिन कभी कभार मैंने उसको भी देखा है कि वो राइट से तुरंत लेफ्ट में आ जाता है। तो ओवरऑल आपके लिए जो यहाँ पे बेहतरीन पिक बनेंगे वो बनेंगे सुनील और मोहम्मद रिजा, स्पेशली सुनील कुमार। अब दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करेंगे सामने वाली पटना पायरेट्स को लेकर, तो इनके पास तीन रेडर हैं नॉर्मली। वहाँ पे आपको दिखेंगे सचिन तनवर, लगभग आप ये मान लो कि 40% या फिर 45% रेडिंग करते हुए, फिर 35% टू 40% रेडिंग करेंगे यहाँ पे कौन, रोहित गुलिया, फिर 10 टू 15% रेडिंग करेंगे यहाँ पे मोनू, और बाकी अगर जरूरत पड़ी तब कोई सब्स्टिट्यूट वाले प्लेयर आकर रेडिंग करेंगे। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि सचिन तनवर एक राइट रेडर हैं, जिनका यहाँ पे देख लीजिए सीधा सामना होगा बेंगलुरु का अमन टू के साथ। तो अमन टू जो लेफ्ट कॉर्नर पे रहते हैं आपके लिए बेहतरीन पिक हो जाएंगे। उसके अलावा यहाँ पे बेंगलुरु का जो ये पोजीशन है मयूर कदम या फिर राजनेश में से कोई एक खेलेगा, और मुझे लगता है कि ये एक कमजोर कड़ी है जिसका सचिन तनवर जम के फायदा उठाने वाले हैं। फिर आपको यहाँ पे दिख जाएंगे सौरभ नांदल, तो आपके लिए डिसेंट वन अच्छे पिक बन जाएंगे सौरभ नांदल भी, क्योंकि ये, ये तो आपको राइट रेडर को भी टैकल करते दिखेंगे, क्योंकि इनका पोजीशन ही है राइट कॉर्नर का, और लेफ्ट रेडर पर तो भाई साहब बहुत हावी रहते हैं, जो कि रहने वाले हैं रोहित गुलिया, जो कि आपको दिखेंगे लेफ्ट रेडिंग करते हुए। उनके लिए जो मुझे लगता है कि परेशानी का सबब बनेंगे वो बनेंगे सौरभ नांदल। और यहाँ पे आपको लेफ्ट कॉर्नर पे दिख जाएंगे महेंद्र, और यहाँ पे आपको लेफ्ट कॉर्नर पे दिख जाएंगे कौन, बेंगलुरु बुल्स का अमन टू। अब मैंने क्यों कहा कि सौरभ नांदल के पास अच्छा अपॉर्चुनिटी रहने वाला है कल पॉइंट्स लेने का, कि आप अगर देखोगे रोहित गुलिया का गेम तो वो पाँव फेंकने को जाने जाते हैं, वो कभी ज़्यादा हाथ को नहीं फेंकेंगे आगे, पाँव को फेंकेंगे। और दोस्तों अगर आपने गलती से सौरभ नांदल के रेंज में अपना पाँव को फेंक दिया तो 10 में से 7 दफा आपको समेट के लेके चले जाएंगे। तो मुझे लगता है कि उसके पास एक अपॉर्चुनिटी होगा अच्छा खासा पॉइंट निकालने का। और तीसरा जो रेडर है वो मोनू होगा, मोनू राइट रेडिंग करता है, उसके साथ भी वही होने वाला है जो सचिन तनवर के साथ होगा। बात करूं हमारे dream11 team को लेकर तो विकास कंडोला, सचिन तनवर और यहाँ पे भरत, ये तीनों हमारी टीम में होंगे। इसके अलावा मुझे यहाँ पे कोई अच्छा पिक नजर भी नहीं आ रहा है। अब ध्यान रखिएगा पटना अगर किसी को सब्स्टिट्यूट करेगा तो एस विश्वास भी हो सकता है, और ये फिर आपके लिए मिनी जीएल जीएल में एक ठीक ठाक पिक बनेगा। एसएल में आप इसको बिल्कुल इग्नोर करके चल सकते हो।
ऑलराउंडर से बात करूँ तो मोहम्मद रिजा को मैंने ट्राई किए हुए, रोहित गुलिया अच्छे पिक हैं, ले सकते हो। लेकिन रोहित गुलिया के साथ दिक्कत है क्या कि इनके सामने जो दो डिफेंडर होंगे ना, एक तो राइट कॉर्नर पे सौरभ नांदल, दूसरा लेफ्ट कवर पे महेंद्र, तीसरा लेफ्ट कॉर्नर पे अमन टू। भाई सब तीनों बहुत तगड़े डिफेंडर मैं मानता हूँ, हमेशा से मैंने महेंद्र और सौरभ नांदल को हाईलाइट किया हुआ है। तो भाई रोहित गुलिया को लेकर सोच रहा हूँ, थोड़ा सा वेट कीजिए, पहले आगे चलते हैं हम लोग। डिफेंडर में सौरभ नांदल हम लेके जाएंगे, उसके अलावा महेंद्र लेके जाएंगे। रीजन क्या है कि भाई साहब महेंद्र आपको कल गेम में दिखेंगे, सामने से रोहित गुलिया अच्छा खासा रेडिंग करेंगे तो आपके पास अपॉर्चुनिटी रहेगा। महेंद्र रोहित गुलिया में से आप किसी एक को ट्राई कर लो। अब अगर आप यहाँ से महेंद्र को लेते हो तो आपके पास थोड़ी सी क्रेडिट का इशू आ जाएगा। यहाँ पे देखो तो रोहित गुलिया का भी रेट जो है वो चौदह का है, यहाँ से मैं अमन टू को ले लूंगा। अब देखिए मेरे पास साढ़े तेरह क्रेडिट है। अब ध्यान से देखिए आप लोग कि सामने वाले टीम में मेन रेडर कहाँ कहाँ से आएंगे। तो मेन रेडर यहाँ से आएंगे विकास कंडोला, भरत, ये आपको दिखेंगे कहाँ से, राइट से लेफ्ट से रेडिंग करते हुए। तो लेफ्ट से जब दोस्तों अधिकांश रेडिंग होगा तो मैं यहाँ पर रिकमेंड करूंगा कि आप अभी के लिए ऐसा करो, सचिन तनवर को भी आप ड्रॉप कर दो, बहुत बड़ा रिस्क मैं बोल रहा हूँ, इसको भी ड्रॉप करो। यहाँ से आप सुनील को ले लो और यहाँ से मनिंदर सिंह को ले लो, क्योंकि सुनील को आप जब देखोगे सामने से back to back left raider भरे पड़े हैं तो आप ड्रॉप कतई नहीं कर सकते हो। तो फिलहाल तो मेरा कुछ ऐसा टीम बना है जहाँ पे मैंने रेडिंग में विकास कंडोला, भरत टू को लिया हुआ है, ऑलराउंडर से मैंने मोहम्मद रिजा को लिया हुआ है, उसके अलावा सुनील, महेंद्र, सौरभ नांदल, अमन टू। फिलहाल मेरा ये फाइनल टीम बन रहा है सभी एप्लीकेशन पे। अगर दोस्तों इसमें से कोई बदलाव होगा तो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे जरूर अपडेट कर दूंगा। अब अगर बात करें कैप्टन बीसी को लेके, तो मैंने अपने टीम के कैप्टनसी का भार सौंपा है सौरभ नांदल को। वीसी मैं सोच रहा हूं कि मैं किसके साथ जाऊं किसके साथ नहीं। आपके पास विकास खंडोला, भरत टू भी अच्छे ऑप्शन है। दूसरी बात, सामने लेफ्ट रेडर भरे पड़े हैं तो सुनील कुमार भी आपके लिए अच्छे खासे वीसी का पिक बन सकते हैं। तो उसी को ध्यान रखते हुए मैंने यहाँ पे कैप्टनसी का भार सौरभ नांदल को सौंपा है, वीसी मैंने सुनील कुमार को दिया हुआ है। अगर मेरे फाइनल टीम में कोई बदलाव होगा तो मैं आप लोग को टेलीग्राम पे अपडेट करवा दूंगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।